Hi friends, today I am going to discuss ELECTROSTATIC parts 8, जिसमें हम डिस्कस करेंगे electric dipole के बारे में। देखना electric dipole है क्या, सबसे पहले इसकी बात करते हैं। अगर हम बोले electric dipole क्या है तो बोला जाता है कि इलेक्ट्रिक मतलब चार्ज और डाइपोल का मतलब होता है दो पोल। तो देखना अगर कोई भी चार्ज का दो पोल हो, मतलब क्या, एक साइड में मैं एक, एक चार्ज रखूँ, दूसरी साइड में दूसरा चार्ज रखूँ, तो दोनों का चार्ज को मिला करके अगर दोनों चार्जेस का जो, अ, साइन है वो अलग-अलग साइन है, तो इनको बोला क्या जाएगा, डाइपोल बोला जाएगा। जैसे मैं बात करूँ इधर, बोलूँ क्या एक चार्ज यहाँ पर रखा गया प्लस क्यू और दूसरा चार्ज यहाँ पर रखा गया माइनस क्यू, तो बोला क्या जाएगा ये डाइपोल है। तो इसका अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो बोला जाता है कि दो equal and opposite charge separated by some distance is called dipole. मतलब क्या, दो इक्वल जि-, जितना मैग्नीट्यूड इसका है सेम उतना ही मैग्नीट्यूड इसका भी होना चाहिए। दो इक्वल चार्ज होने चाहिए और अपोजिट साइन के होने चाहिए। अपोजिट साइन का मतलब क्या, एक पॉजिटिव हो तो दूसरा कैसा हो, निगेटिव हो। अगर ये दोनों कुछ डिस्टेंस पे सेपरेटेड हैं, कुछ डिस्टेंस पे इनको रखा जाए तो इधर बनेगा क्या तुम्हारा, एक डाइपोल बन जाएगा। डाइपोल नाम से पता चल रहा है, देखना डाई का मतलब दो और पोल का मतलब क्या, सिरा, मतलब क्या दो अगर इसके पोल हो जाए या दो सिरे हो जाए, दो, दो सिरे कैसे बनेंगे, एक ही जैसा हो लेकिन कैसा हो, अलग अलग हो। तो देखना डाइपोल का एक और कंडीशन दिखेगा आपको कि अगर हम डाइपोल में बात करें टोटल चार्ज की वैल्यू कितनी होगी, तो डाइपोल में टोटल चार्ज की वैल्यू कितनी मिलेगी, जीरो मिलेगी। ऐसे हमारा डाइपोल अगर दो चार्जेस हैं तो डाइपोल बन जाएगा, चार चार्ज है तो क्वाड्रोपोल बन जाएगा, एक सिंगल चार्ज है तो क्या बनेगा हमारा, मोनोपोल बनेगा। सिंगल चार्ज की वजह से मोनोपोल बनेगा। तो जब भी अगर हमारा किधर भी हम कोई भी सिस्टम निकाल रहे हैं, उस सिस्टम के अंदर अगर हम देखें टोटल चार्ज की वैल्यू जीरो नहीं है तो उसको हम बोलेंगे क्या, मोनोपोल है। अगर टोटल चार्ज की वैल्यू हमारी जीरो हो गई तो फिर हमारा क्या डाइपोल भी हो सकता है, क्वाड्रोपोल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो डाइपोल अगर हम बोले तो डाइपोल क्या बोला जाता है, डाइपोल बोला जाता है कि दो equal and opposite charge separated by some distance is called dipole. ये हमारा क्या हो गया, डाइपोल हो गया। दो इक्वल और अपोजिट चार्ज है, इनको कुछ डिस्टेंस are से सेपरेट किया गया तो इसको हम बोलेंगे क्या, ये हमारा डाइपोल है। अब देखना बात आती है डाइपोल मोमेंट की। डाइपोल मोमेंट, डाइपोल मोमेंट क्या है, जब भी हम डाइपोल निकालते हैं तो डाइपोल का कुछ ना कुछ मैग्नीट्यूड निकल के आता होगा, कुछ ना कुछ इसकी इंटेंसिटी निकल के आती होती है। तो जो इसका मैग्नीट्यूड, डाइपोल का जो मैग्नीट्यूड निकल के आएगा उसको हम क्या बोलेंगे, डाइपोल मोमेंट बोलेंगे। देखना कैसे, अगर हम डाइपोल मोमेंट को डिफाइन करें तो डाइपोल मोमेंट सीधे सीधे बोला जाता है कि दो अगर चार्ज हैं, इन दोनों चार्जेस की वजह से कुछ ना कुछ इसके अंदर डाइपोल इंटेंसिटी होगी, वो डाइपोल इंटेंसिटी जितना निकल के आएगा उसको हम क्या बोलेंगे, डाइपोल मोमेंट बोलेंगे। डाइपोल मोमेंट जो हमारा वो वेक्टर क्वांटिटी है, इसको हम वेक्टर से रिप्रेजेंट करेंगे। इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका हमारा क्या है, वेक्टर पी। तो वेक्टर पी इजकल टू देखना मिलेगा क्या, वेक्टर पी इजकल टू अगर हम बोले तो बोला जाता है डाइपोल मोमेंट। ये जो हमारा डाइपोल है, डाइपोल इन दोनों डाइपोल में से कोई एक सिंगल चार्ज, मतलब कोई, कोई भी चार्ज हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, केवल उसका मैग्नीट्यूड मतलब वो चार्ज इंटू डिस्टेंस कहाँ से कहाँ से, कहाँ से कहाँ तक, निगेटिव टू पॉजिटिव। जो डिस्टेंस हम, हमको लेना किधर से लेना है, निगेटिव से लेकर के पॉजिटिव तक। तो अगर इधर मैं निगेटिव बना दूं तो थोड़ा हमारा डायरेक्शन अच्छा हो जाएगा, ये इधर से इधर के डायरेक्शन में, इंटू उनके बीच का जो डिस्टेंस है ये वेक्टर आर, ये हमारा क्या कहलाएगा, डाइपोल कहलाएगा, सॉरी डाइपोल मोमेंट कहलाएगा। तो डाइपोल मोमेंट अगर डिफाइन करना हो तो डाइपोल मोमेंट को हम सीधे सीधे बोल सकते हैं क्या कि जो भी हमारा डाइपोल है उस डाइपोल दोनों, डाइपोल में से, डाइपोल में दो चार्ज होंगे, उन दोनों चार्जों में से कोई एक चार्ज और इनके बीच का जो डिस्टेंस है उनका जो हम मल्टीपल निकालेंगे, उनका जो वैल्यू निकालेंगे, वही हमारा क्या हो जाएगा, डाइपोल मोमेंट हो जाएगा। ये हमारा क्या होगा, वेक्टर क्वांटिटी होगा। वेक्टर क्वांटिटी होगा तो इसका डायरेक्शन भी निकालना जरूरी है हमको। डायरेक्शन हम कैसे निकालेंगे देखना, अगर हम इसका डायरेक्शन निकालें तो डायरेक्शन हमको निकालने के लिए करेंगे, इसका डायरेक्शन जब भी देखेंगे तो हमारा डायरेक्शन किधर से दिखेगा, निगेटिव से लेकर के पॉजिटिव के डायरेक्शन में। तो हमेशा ध्यान रखना जो डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन होगा किधर से होगा, किधर होगा, निगेटिव टू पॉजिटिव। तो हम डायरेक्शन इधर लिख दे रहे हैं, क्या होगा, minus Q to plus Q, ठीक है, निगेटिव से, या फिर हम इधर लिखे तो निगेटिव टू पॉजिटिव चार्ज, ये होगा हमारा। तो ध्यान में रखना हमको क्या कि डाइपोल अगर कोई भी है उसका डाइपोल मोमेंट निकाले तो डाइपोल मोमेंट हमारा क्या निकल के आएगा, दोनों चार्जों में से कोई एक चार्ज इंटू उनके बीच का डिस्टेंस, इन दोनों का जो मल्टीपल होगा हमारा क्या कहलाएगा, डाइपोल मोमेंट कहलाएगा। डाइपोल मोमेंट हमारा वेक्टर क्वांटिटी है तो इसका डायरेक्शन क्या होगा, इसका डायरेक्शन हमारा क्या होगा, निगेटिव टू पॉजिटिव। अब बात आती है इसकी यूनिट क्या होगी, डाइपोल मोमेंट की यूनिट क्या होगी। अगर इसके यूनिट की बात करें तो देखना सब, आपने सबकी यूनिट पढ़ा है क्या, vector P is equal to Q charge की यूनिट क्या होती है, कूलम, और फिर क्या आर क्या है, डिस्टेंस है, सेपरेटेड डिस्टेंस, ये आर के इसकी यूनिट क्या पड़ा, मीटर, तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगा, कूलम मीटर। तो मोमेंट की यूनिट क्या हो गया, कूलम मीटर, ठीक है। इस तरीके से इसकी यूनिट निकल गई। अगर इसका डायमेंशन निकालना चाहे तो देखना डायमेंशन क्या निकल गया, कभी-कभी इसका डायमेंशन भी पूछा गया है तो देखना डायमेंशन भी निकाल लेंगे हम। डायमेंशन निकालने के लिए हम क्या करेंगे, पी इक्वल टू कूलम का डायमेंशन सबसे पहले निकालेंगे। तो कूलम का डायमेंशन निकालने के लिए आपको बताया गया क्या, Q is equal to I into T, ये फार्मूला पढ़ा आपने। Charge is equal to current into time, ये फार्मूला पढ़ा है। तो यहाँ से देखना करंट का क्या होता है, एम्पेयर होता है, आपने पढ़ा है। टाइम का क्या होता है, टी पढ़ा है। तो सब मिला के कितना हो जाएगा, इधर से एटी मिल जाएगा। क्यू का मिल गया एटी, मतलब क्या चार्ज का मिल गया एटी। मीटर क्या है, लेंथ, लेंथ का क्या मिलेगा, एल मिलेगा। तो यहाँ से मिल जाएगा क्या, ए एल टी, ये हमारा इसका डायमेंशन हो गया। तो ये हमको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये हमारा था क्या, डाइपोल मोमेंट। अब देखना जो भी हमारा डाइपोल निकलेगा तो देखना इसमें दो चार्जेज, एक पॉजिटिव चार्ज है, एक पॉजिटिव चार्ज है, दूसरा क्या निगेटिव चार्ज है। इन दोनों चार्जेज की वजह से कुछ ना कुछ फील्ड भी आएगा, वो फील्ड की वैल्यू भी निकालना होगा, लेकिन अलग-अलग पोजीशन पे इसकी फील्ड की वैल्यू क्या आएगी। अलग-अलग पोजीशन का मतलब क्या, अगर मैं इसकी फील्ड की वैल्यू इसके एक्सियल पॉइंट पे निकालना चाहूँ तो कितना आएगा, इसके इक्वेटोरियल पॉइंट पे निकालना चाहूँ तब कितना आएगा, या इसके किसी एक पर्टिकुलर एंगल पे ही निकालना चाहूँ तो फिर क्या वैल्यू आएगी, वो सारी वैल्यू अगर मुझे निकालना है तो देखना हम कैसे करेंगे। तो इसमें सबसे पहला बात है इलेक्ट देखना अगला है हमारा electric field at an axial point of dipole. Dipole की वजह से एक्सियल पॉइंट, एक्सियल पॉइंट होता क्या सबसे पहले अगर मैं बोलूँ ये डाइपोल है हमारा, तो डाइपोल इधर हमारा नेगेटिव चार्ज, इधर हमारा क्या पॉजिटिव चार्ज, ये नेगेटिव ये पॉजिटिव, इसके एक्सिस पे जो भी पॉइंट होगा हमारा सारे के सारे क्या कहलेंगे, एक्सियल पॉइंट कहलेंगे। जैसे देखना अगर मैं इधर एक फिगर बनाता हूँ, थोड़ा और इधर बनाता हूँ, ये हमारा एक डाइपोल हो गया, ये प्लस क्यों हो गया और ये माइनस क्यों हो गया। इसका लेंथ हमने बोल दिया कितना, टू एल है। इसका सेंटर मैंने यहाँ पर मान लिया ओ है, ठीक है, इस तरीके से ओ मान लिया। यहाँ से कुछ इसके सेंटर से कुछ स्मॉल आर डिस्टेंस पे कोई पॉइंट पी है जहाँ पर हमको क्या फील्ड फाइंड करके बताना है। तो सबसे पहला काम हमको करना क्या है, सबसे पहला काम हमारा यही है कि हमको फील्ड क्या कौन सा पता है, क्या पता है। तो पॉइंट चार्ज की वजह से फील्ड हमको पता है, पॉइंट चार्ज की वजह से फील्ड पता है, तो हमको पॉइंट चार्ज की वजह से फील्ड हम यहाँ पर निकाल लें। पॉइंट चार्ज की वजह से निकालने के लिए ये वाला डिस्टेंस भी पता होना चाहिए। ये वाला डिस्टेंस निकालने के लिए देखना हम करेंगे क्या, ये पूरा लेंथ एल है तो इतना लेंथ कितना होगा, टू एल था तो इतना लेंथ एल हो जाएगा, इतना लेंथ भी एल होगा। तो देखना अगर मैं बात करूँ यहाँ से यहाँ का लेंथ तो कितना मिलेगा, आर माइनस एल, इतना मिल जाएगा हमको। अगर मैं बात करूँ यहाँ से यहाँ तक का लेंथ कितना होगा तो आर प्लस एल मिल जाएगा आपको, ये पूरा मिल जाएगा, ये होगा। अब फील्ड हम निकाल लेते हैं क्या, माइनस क्यू की वजह से और प्लस क्यू की वजह से। माइनस क्यू की वजह से अगर हम फील्ड निकालें तो उसको लिख सकते हैं माइनस ई क्यू, और मिलेगा कितना one over four pi epsilon naught Q divided by, देखना ये यहाँ से यहाँ का लेंथ कितना आर माइनस एल, तो इसको हम पुट कर देंगे आर माइनस एल, इसका होल स्क्वायर। अगला प्लस क्यू की वजह से निकाले तो इसकी वैल्यू कितना मिलेगी one over four pi epsilon naught Q divided by, देखना यहाँ से यहाँ का लेंथ कितना होगा, डिस्टेंस कितना होगा आर प्लस एल, तो इसकी वैल्यू आर प्लस एल इतने का होल स्क्वायर। देखना ये दोनों वैल्यू हमने निकाल लिया। अब इसके डायरेक्शन, क्योंकि फील्ड हमारा क्या है वेक्टर क्वांटिटी है, अगर फील्ड हमारा वेक्टर क्वांटिटी है तो इसका डायरेक्शन भी चेक करना पड़ेगा। डायरेक्शन चेक करने के लिए देखना माइनस साइन का डायरेक्शन किधर होता, अंदर की तरफ। अंदर की तरफ का मतलब क्या, ये माइनस क्यू चार्ज है तो इधर से किधर आएगा, इधर की तरफ फील्ड का डायरेक्शन आएगा। तो अगर मैं फील्ड का डायरेक्शन भी इधर बनाता जाऊं तो इधर से मिलेगा क्या, E minus Q, E minus Q. और प्लस क्यू चार्ज की वजह से मैं बोलूँ फील्ड का डायरेक्शन किधर है तो प्लस क्यू चार्ज की वजह से फील्ड का डायरेक्शन किधर, बाहर की तरफ होता, तो प्लस क्यू के चार्ज की वजह से कितना मिलेगा, ई प्लस क्यू बाहर की तरफ। अब दोनों फील्ड चेक कर सकते हो आप, क्या एक दूसरे के अपोजिट है। अगर एक दूसरे के अपोजिट है सेम डायरेक्शन लाने के लिए करना क्या होगा, दोनों को आपस में माइनस कर देना होगा। दोनों को माइनस करने के लिए देखना अगर मैं बोलूं टोटल फील्ड कितना होगा, तो ई टोटल अगर निकालना चाहूं ई टोटल निकालना चाहूँ तो ई टोटल कितना मिलेगा, ई माइनस क्यू वेक्टर सब के साथ और plus vector E plus Q, ये होगा। माइनस क्यू मैं मान लेता हूँ ये वाला डायरेक्शन हमारा क्या पॉजिटिव है, तो इधर वाला डायरेक्शन कैसा होगा, नेगेटिव होगा। अगर हमने ऐसा कंसीडर कर लिया तो कंसीडर कर लेते हैं, माइनस क्यू वाला पॉजिटिव होगा तो वो वाला क्या होगा, माइनस साइन के साथ, एक दूसरे के साथ अपोजिट हो जाएँगे। वैल्यू पुट कर देते हैं, वैल्यू पुट करेंगे तो देखना मिलेगा कितना, one over four pi epsilon naught Q divided by R minus L इतने का होल स्क्वायर और minus one over four pi epsilon naught Q divided by R plus L इतने का होल स्क्वायर। माइनस क्यू ये value plus Q E plus Q की वैल्यू ये वैल्यू दोनों पुट कर दिया। कुछ कॉमन हो जाएगा, कॉमन होगा कितना, Q divided by four pi epsilon naught common हो जाएगा, मिलेगा कितना one over R minus L इतने का होल स्क्वायर और minus one over R plus L इतने का होल स्क्वायर। इतना वैल्यू मिल जाएगा आपको। इतना वैल्यू मिलने के बाद हम करेंगे क्या, देखना इसको थोड़ा सा सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने पर हमको क्या मिलेगा, Q divided by four pi epsilon naught solve करेंगे, इसका होल स्क्वायर यहाँ पर ओपन कर देंगे, R square plus L square plus two R L, A square plus B square plus two A B, ये हो गया। माइनस साइन इसका भी ओपन कर देंगे तो कितना मिलेगा, R square minus L square और फिर माइनस साइन तो minus minus plus two R L divided by कितना, R square minus L square इसका होल स्क्वायर, ये हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से देखना कुछ कैंसिल आउट हो जाएगा, ये कैंसिल होगा, ये कैंसिल होगा, ये कैंसिल होगा, ये कैंसिल होगा। इसको हम एक साथ लिखें तो एक साथ देखना क्या मिलेगा हमको, यहाँ से मिल जाएगा E equal to two R L plus two R L कितना हो जाएगा, फोर आर एल, तो one over four pi epsilon naught four R L divided by Q भी होगा यहाँ, यहाँ से कितना मिलेगा R square minus L square इतने का होल स्क्वायर, ये मिल जाएगा हमको, यही होगा ना। अब देखना यहाँ से हमको ये मिल गया। यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो आ, बोलता हूँ कि ये जो डिस्टेंस are distance है ये क्या इस एल के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा लॉन्ग है, तो यहाँ से अगर मैं बोलूँ if R is much much greater than L तो ई टोटल मिलेगा कितना, one over four pi epsilon naught और इसको लिख सकता हूँ क्यू इंटू टू एल और टू से मल्टीप्लाई बाहर भी कर दिया डिवाइडेड, इसी को थोड़ा रीअरेंज करके लिखा। अगर आर की वैल्यू बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया एल से तो देखना एल की वैल्यू क्या हो जाएगी, एल स्क्वायर की वैल्यू और छोटी हो जाएगी। क्यों? क्योंकि एल की वैल्यू अगर हम बोल दें जीरो पॉइंट फाइव है तो उसका होल स्क्वायर कितना होगा जीरो पॉइंट टू फाइव, उससे भी कम वैल्यू मिल गई। तो अगर स्मॉल क्वांटिटी का स्क्वायर करते तो और ज़्यादा स्मॉल हो जाएगा, और ज़्यादा स्मॉल होगा तो इसका अगर हम होल स्क्वायर करें तो ये ये क्वांटिटी हमारी सबसे पहले क्या हो जाएगी, निग्लेक्ट हो जाएगी, और इसका होल स्क्वायर करेंगे तो कितना मिलेगा आर पावर फोर, और यहाँ ऊपर आर भी था, ये कैंसिल हो गया एक बार, तो यहाँ से मिलेगा क्या one over four pi epsilon naught Two into Q into two L divided by R cube. Dipole moment थोड़ी देर पहले हमने बताया था क्या, dipole moment P equal to कितना, क्यू इंटू इनके बीच का लेंथ, बीच का लेंथ कितना टू एल है तो टू एल हो जाएगा, ये हो जाएगा ना टू एल। तो क्यू इंटू टू एल इसकी वैल्यू क्या है, वेक्टर पी, यही है। तो यहाँ से हमको मिलेगा क्या, one over four pi epsilon naught two into vector P divided by R cube. ये हमारा क्या निकल के आएगा, फील्ड निकल के आएगा। तो हमको ध्यान में रखना पड़ेगा क्या, जो फील्ड होगा किसकी वजह से, due to dipole on an axial point को कितना मिलेगा, one over four pi epsilon naught two P divided by R cube, ये हमारी वैल्यू मिल जाएगी। अब देखना इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें। जब भी हम बढ़ते हैं पॉइंट चार्ज की वजह से field, electric field due to point charge, तो देखना क्या मिलता, directly proportional one over R square, ये मिलता हमको, या वन आर स्क्वायर का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, ये हमको वैल्यू मिल जाता। अच्छा, पोटेंशियल इसमें बाद में भी पढ़ाऊंगा आपको, तो पोटेंशियल हमको मिलता है इस तरीके से। अगर यही चीजें मैं डाइपोल बात करूं, electric field due to dipole, तो देखना क्या मिलेगा, यही चीजें आर स्क्वायर की जगह पर आर क्यूब मिलना स्टार्ट हो जाएगा डाइपोल के लिए, ठीक है। और वी जो होगा ये कैसा मिलेगा, आर स्क्वायर मिलेगा। तो इसके लिए एक जनरल फार्मूला निकल के आता है। जनरल फार्मूला क्या है, फॉर डाइपोल। ये आपका इंपॉर्टेंट बातें हैं, इसको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, इंपॉर्टेंट करके नोट करना इसको, क्यों, क्योंकि ये जल्दी आपको मिलेगा नहीं। जनरल फार्मूला डाइपोल का क्या है, जनरल फार्मूला डाइपोल का मिलेगा क्या, E directly proportional one over R power N plus two, ये मिलेगा, और V directly proportional one over R power N plus one, N plus one ये मिलेगा। एन की वैल्यू क्या मिलेगी, जीरो, एन की वैल्यू वन, एन की वैल्यू टू, जीरो मिलेगा तो क्या बोला जाएगा, मोनोपोल बोला जाएगा। टू मिलेगा तो क्या बोला जाएगा, डाइपोल बोला जाएगा। थ्री मिलेगा तो क्या बोला जाएगा, क्वाड्रपोल बोला जाएगा, ठीक है। ऐसे अगर एन की वैल्यू थ्री मिली तो ऑक्टापोल भी बोला जाएगा। तो ऐसे ऐसे जैसे जैसे वैल्यू बढ़ती चली गई वैसे वैसे हम वैल्यू निकाल सकते हैं। तो ये प्रॉब्लम आपका जेईई मेंस में भी पूछा गया है, नीट में भी पूछा गया है, एक दो बार पूछा गया है, इस एक बार नहीं केवल दो तीन बार पूछा गया, लगभग लगभग बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया ये। तो हमको ध्यान में रखना पड़ेगा जनरल फार्मूला डाइपोल के लिए क्या, E is inversely proportional R power N plus two, और फिर क्या, V is inversely proportional R power N plus one. V क्या है, वी को हम बोलते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, ठीक है। तो अभी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जैसे जैसे आता जाएगा वैसे वैसे हम बात करेंगे। तो ये था हमारा क्या, electric field due to dipole on an axial point है हमारा इतना मिल गया one over four pi epsilon naught two P divided by R cube. Okay, देखना इसके बाद है हमारा electric field at an equatorial point of a dipole. किसी भी डाइपोल की वजह से इक्वेटोरियल पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, इक्वेटोरियल पॉइंट क्या होता, देखना अगर मैं बोलूँ ये डाइपोल है, इस डाइपोल से परपेंडिकुलर डिस्टेंस पे जो कोई, कोई भी पॉइंट आएगा वो हमारा क्या कहलाएगा, इक्वेटोरियल पॉइंट कहलाएगा। देखना मैं यहाँ पर, अ, फिगर बना के समझाता हूँ। ये हमारा कोई डाइपोल हो गया, इधर हमारा मान लिया पॉजिटिव है, इधर क्या निगेटिव है, इस तरीके से। इससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस पे अगर मैं जाऊँ, ये हमारा परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है, ये हमने कोई इस, इसका लेंथ कुछ मान लिया हमने कितना टू एल है, इसका लेंथ हमने मान लिया क्या कुछ आर है, ठीक है, ये आर है। यहाँ पर हमको फील्ड निकालना है, ये पॉइंट हमने कुछ कंसिडर कर लिया, पी पॉइंट है, फील्ड निकालना है। देखना फील्ड निकालने के लिए सबसे पहला काम क्या होगा, यहाँ से इसको मिलाना होगा, ठीक है। दूसरा काम क्या होगा, यहाँ से इसको भी मिलाना होगा, इस तरीके से मिला देंगे दोनों को, ठीक है। अब हमको सबसे पहला बात ये पता होना चाहिए, ये पॉइंट को हमने मान लिया डाइपोल ए है और ये बी है और ये पॉइंट ओ है, ठीक है। ये पॉइंट को हमने बोल दिया पी पॉइंट है, इस तरीके से। अब देखना अगर मैं बोलूं सबसे पहली बात तो फील्ड हमको निकालने के लिए ये पॉइंट चार्ज है, पॉइंट चार्ज की वजह से फील्ड हमको पता है, यहाँ पर one over four pi epsilon Q divided by R. R का मतलब क्या, ये वाला डिस्टेंस हमको पता करना पड़ेगा। ये वाला डिस्टेंस पता करने के लिए हमको क्या, सबसे पहली बात ये पता होना चाहिए ये डाइपोल के सेंटर पे ओ पॉइंट है तो ये वाला डिस्टेंस एल, तो ये भी कितना एल हो गया। तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये डिस्टेंस हमारा हो जाएगा कितना, R square plus L square, ये भी इतना होगा R square plus L square, Pythagoras theorem से। अच्छा, ये हमारा मिल गया R square plus L square, ये डिस्टेंस मिल गया। अब देखना सब दूसरी बात, ये जो फील्ड होगा ये फील्ड का डायरेक्शन भी चेक करना होगा। तो अब सबसे पहले हम पॉइंट चार्ज की वजह से फील्ड लिख लेते हैं कितना मिलेगा। तो सबसे पहली बात जो हमको मिलेगा ये प्लस क्यू की वजह से कितना मिलेगा, one over four pi epsilon naught Q divided by under root of R square plus L square इतने का होल स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि ये डिस्टेंस यहाँ से यहाँ निकाल लेना तो ये वाला डिस्टेंस आएगा हमारा, ठीक है। अगर हम माइनस क्यू की वजह से निकालना चाहे तो माइनस क्यू की वजह से जो निकल गया कितना निकल गया, one over four pi epsilon naught Q divided by distance तो सेम ही है, चार्ज का मैग्नीट्यूड भी सेम होगा तो उतना ही होगा, कुछ ऐसे ही R square plus L square इतने का होल स्क्वायर ये होगा। अब देखना थोड़ा सा, थोड़ा सा अगर मैं बात करूं फील्ड के डायरेक्शन का, तो डायरेक्शन के देख, लिए देखना, अभी मैंने बताया क्या इससे पिछले वाले प्रॉब्लम में कि पॉजिटिव चार्ज की वजह से जो हमारा फील्ड का डायरेक्शन होगा किधर होगा, बाहर की तरफ होगा। तो फील्ड का डायरेक्शन अगर बाहर की तरफ है तो इधर से फील्ड का डायरेक्शन किधर होगा, बाहर की तरफ। ये हमारा मिल जाएगा ई प्लस क्यू। अगर मैं बोलूँ निगेटिव चार्ज की वजह से फील्ड का डायरेक्शन किधर है, तो निगेटिव चार्ज की वजह से फील्ड का डायरेक्शन किधर मिलेगा तुमको, अंदर की तरफ, निगेटिव चार्ज की तरफ। तो ये मिल जाएगा कितना, ई माइनस क्यू, यही मिल जाएगा। अब देखना दो फील्ड है, दोनों क्या अलग अलग डायरेक्शन में, तो इनको हमको सम करना मुश्किल है। यहाँ पर, यहाँ पर हम सीधे सीधे सम नहीं कर सकते, सीधे सीधे सम नहीं कर सकते तो इसका मतलब करना क्या होगा हमको, तो हमने क्लास इलेवेंथ में आप लोग को पढ़ाया है क्या, कंपोनेंट डिवाइड करना। कंपोनेंट डिवाइड करने का मतलब क्या, यहाँ पर हम कंपोनेंट इसका ब्रेक करेंगे। देखना कंपोनेंट कैसे ब्रेक किया जाता, कंपोनेंट इस तरीके से ब्रेक किया जाता कि ये हमारा मान लिया ये है, तो इधर से कुछ ये एंगल थीटा बनाएगा तो ये भी एंगल थीटा बनेगा, ठीक है। अच्छा ये एंगल अगर थीटा बना तो देखना ई प्लस क्यू का एक कंपोनेंट हमारा क्या इधर की तरफ आएगा, इसको मैं रफ कर देता हूं, इसको ध्यान में रखना तुम लोग, ठीक है। देखना प्लस क्यू की चार्ज, चार्ज की वजह से इधर भी एक फील्ड आएगा, वो जिसके साथ एंगल बनता है उसके साथ कौन सा कंपोनेंट आता, कॉस कंपोनेंट आता, तो यहां से हमको मिलेगा क्या, E plus Q cos theta. इसके साथ इधर परपेंडिकुलर डायरेक्शन, इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ये इधर कौन सा आएगा, ई प्लस क्यू, थोड़ा छोटा बनाता हूं क्योंकि और सारे वैल्यू लिखने हैं, E plus Q sine theta मिल जाएगा, ये हमको मिल जाएगा। अब देखना माइनस क्यू चार्ज की वजह से भी हम ब्रेक करेंगे, माइनस क्यू चार्ज की वजह से ब्रेक करेंगे तो एक कंपोनेंट ये एंगल थीटा तो ये भी एंगल थीटा, तो एक कंपोनेंट क्या आएगा इसका इधर की तरफ आएगा और दूसरा कंपोनेंट किधर आएगा, इधर की तरफ जाएगा। तो ये इधर की तरफ जो कंपोनेंट आएगा कौन सा, ये एंगल थीटा बनना है इसके साथ, तो कॉस वाला कंपोनेंट आएगा, तो इधर मिलेगा क्या, E minus Q cos theta, और इधर वाला जो कंपोनेंट आएगा इसी के साथ आएगा कितना, ई माइनस क्यू कितना, साइन थीटा, यही मिलेगा ना। अब देखना E plus Q cos theta इधर है, E minus Q cos theta क्या है, अपोजिट है, मतलब मैं बोलूँ क्या एक फोर्स इधर लग रहा है, एक इधर लग रहा है, एक फील्ड इधर लग रहा है, एक फील्ड इधर लग रहा है, दोनों का मैग्नीट्यूड क्या है, सेम है। देखना प्लस क्यू माइनस क्यू की वजह से मैग्नीट्यूड क्या सेम है, कॉस थीटा की वैल्यू भी सेम है, तो इसका मतलब क्या है, ये दोनों वैल्यू आपस में सेम है, दोनों वैल्यू आपस में सेम है तो एक दूसरे को करेंगे क्या, कैंसिल करेंगे, क्यों, क्योंकि दोनों को आपस में माइनस करेंगे, दोनों को माइनस करेंगे तो ये सब मिला करके क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। तो हम सीधे सीधे लिख सकते हैं क्या, E total along y axis equal to zero. क्यों जीरो हो गया, क्योंकि इधर फील्ड और इधर फील्ड सेम वैल्यू है, एक दूसरे के अपोजिट है। सेम कैसे होगा, ई प्लस क्यू और ई माइनस क्यू की वैल्यू क्या है, सेम सेम है, देखना चेक करना यहाँ पर सेम वैल्यू है, इसलिए दोनों की वैल्यू माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। माइनस क्यों करेंगे, क्योंकि एक फील्ड ऊपर है दूसरा फील्ड नीचे की तरफ। अब देखना ये दोनों फील्ड क्या सेम डायरेक्शन में है, सेम डायरेक्शन में तो उधर का हमको कुछ लिखना पड़ेगा, तो अलोंग यक्स एक्सिस अगर बात करें तो अलोंग यक्स एक्सिस अगर बात करें तो देखना हमको मिलेगा क्या, ई टोटल, एक्स एक्सिस ही टोटल फील्ड होगा हमारा, तो यहाँ से ई टोटल, ई टोटल जो मिलेगा वो हमको मिलेगा देखना कितना, E plus Q minus E, sorry minus नहीं प्लस ई माइनस क्यू, ये इतना मिलेगा क्योंकि दोनों का डायरेक्शन क्या सेम है। तो और डायरेक्शन सेम होने के साथ साथ देखना साइन भी सेम है, साइन थीटा भी आएगा इसके साथ, sine theta plus E minus Q sine theta, इतना मिल जाएगा। अब साइन थीटा को हम कॉमन कर ले, अभी साइन नहीं रहने देते हैं, अभी इसकी वैल्यू पुट कर देते हैं तो देखना दोनों की वैल्यू सेम है, तो one over four pi epsilon naught Q divided by, इसको लिखेंगे तो ये अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा, तो R square plus L square हो गया। दोनों की वैल्यू सेम है तो यहाँ से हो जाएगा इतना, और साइन थीटा भी लिख दिया प्लस यहाँ से इसकी वैल्यू भी पुट कर दिया one over four pi epsilon naught Q divided by R square plus L square into sine theta. देखना ये वैल्यू, ये वैल्यू क्या हो जाएगा आपस में ऐड हो जाएंगे, तो सब मिला के कितना मिलेगा two over four pi epsilon naught Q sine theta divided by R square plus L square, इतना हो जाएगा, ये हो जाएगा ना। अब देखना अगर मैं बोलूँ यहाँ पर साइन थीटा में लगाना चाहूँ तो देखना ये वाला ट्रायंगल, ट्रायंगल आपको बात करता हूँ बी ओ पी दिखा, बी ओ पी का मतलब क्या है, ये ट्रायंगल, ये, ये और ये, ये पूरा ट्रायंगल की अगर बात करूँ तो यहाँ से ये वाला एंगल कितना थीटा है, तो साइन थीटा लगाऊंगा तो साइन थीटा is equal to क्या, परपेंडिकुलर अपन हाइपोटेनियस, तो परपेंडिकुलर कितना एल और हाइपोटेनियस कितना इतना, तो यहाँ से हमको मिलेगा sine theta is equal to L divided by under root of R square plus L square, इतना मिल जाएगा साइन थीटा की वैल्यू। अब साइन थीटा की वैल्यू हम करेंगे क्या, इसमें पुट कर देंगे ई टोटल में, ई टोटल में पुट करेंगे देखना मिलेगा क्या, ई टोटल में पुट करेंगे तो मिलेगा हमको कितना, one over four pi epsilon naught Q two Q into sine theta की वैल्यू एल डिवाइडेड बाई इतना, तो एल हो गया ऊपर डिवाइडेड बाई ये R square plus L square into इसके पावर थ्री बाई टू कर दे रहे हैं। देखना इसका और इसका मल्टीप्लिकेशन करोगे तो कितना, ये पावर वन और ये पावर वन अपान टू, तो one plus one upon two कितना थ्री बाई टू हो जाएगा, तो थ्री बाई टू हो गया, ये इतना हो गया। यहाँ से देखना अगर मैं इसको थोड़ा सा और सॉल्व करूँ तो अगर मैं बोलूँ ये जो रॉ-, ये जो हमारा, अ, डाइपोल है, डाइपोल क्या इसका लेंथ बहुत कम हो और ये वाला आर का डिस्टेंस क्या बहुत ज़्यादा हो, तो यहाँ से अगर मैं बोलता हूँ if R is much much greater than L तो यहाँ से ई टोटल कितना मिलेगा देखना। ई टोटल हमको मिलेगा one over four pi epsilon naught two Q divided by L और ये एल स्क्वायर क्या हो जाएगा? निगलेक्ट हो जाएगा। एल स्क्वायर निगलेक्ट हो जाएगा तो कितना बचेगा? आर इस आर क्यूब या R square power three by two ये ये कैंसिल हो जाएगा। क्यू इंटू टू एल क्या था? पी था तो यहाँ से मिलेगा ई इजकल टू कितना? वन ओवर इजकल टू मिल जाएगा one over four pi epsilon naught कितना? P divided by R cube ये हमको फ़ील्ड मिल जाएगा। ये जो होगा हमारा क्या होगा? फ़ील्ड होगा। किसकी वजह से? डाइपोल एट इक्वेटर पॉइंट ठीक है? तो इससे पहले देखना इधर से, जो हमारा ई की वैल्यू निकल के आया, ये निकल के आया one over four pi epsilon P divided by R cube ये इतना निकल के आया। पिछला जो मैंने डिस्कस किया था क्या electric field due to dipole on an axial point axial point पे जो हमने डिस्कस किया था, उसकी वजह से देखना फ़ील्ड कितना निकल गया, इसकी वजह से कितना निकल गया। तो उसकी वजह से जो हमारा एक्सियल पॉइंट पे निकल के आया था, कितना निकल गया था? One over four pi epsilon naught two P divided by R cube उधर मिला था कहाँ? एक्सियल पॉइंट पे। और इक्वेटोरियल पॉइंट पे कितना मिलेगा? One over four pi epsilon naught P divided by R cube. ये हमको ध्यान देना होगा, ठीक है? तो ये हमारा निकल के आएगा इक्वेटोरियल पॉइंट पे फ़ील्ड, ये होगा। देखना यहाँ से जो फ़ील्ड की वैल्यू निकल के वो हमारा निकल गया है कितना? E equal to one over four pi epsilon P divided by R cube. अगर मैं आपको थोड़ा ध्यान दिलाऊं।